Reproductive strategies in mammals. First the contents, eggs of mammals, fertilization, courtship behavior, reproductive cycle and the development. First the eggs of mammals. Students, mammals के एग्स कभी आपने देखे हैं? नहीं देखे। सिर्फ हमारे पास एग लेइंग मैमल्स जो होते हैं उनके एग्स जो होते हैं वो बर्ड्स की तरह वो ले करते हैं, जबकि अक्सर मैमल जो उसमें एग्स बॉडी से बाहर नहीं आते, बॉडी के अंदर ही एग्स को रखा जाता है। तो इसकी means the eggs in most of the mammals the eggs are internal. Body के अंदर एग्स प्रोड्यूस ज़रूर होते हैं फीमेल में, लेकिन वो बॉडी के अंदर ही रहते हैं। और इसके अलावा mammals के एग्स में कोई आपको एग लेइंग मैमल को छोड़कर बाकी एग्स के अंदर जो है वो कोई आपको हार्ड कवरिंग या उससे प्रोटेक्टिव कवरिंग उससे शेल नहीं होता है इसमें। mammals के एग्स को अगर हम देखें उसमें योक की अमाउंट बहुत थोड़ी होती है, तो वह लिटिल अमाउंट ऑफ योक, जो mammals के जो एग्स हैं उसको लिटिल अमाउंट ऑफ योक होगी एंड एग्स आर इंटरनल. और इसके अलावा तीसरी प्रॉपर्टी यह है कि they are amniotic eggs. Amniotic का मतलब है कि उनके एग के अंदर तीन मेम्ब्रेन्स पाई जाती हैं, एमनियन, कोरियन एंड एलोंटाइस। जिन एग्स के अंदर ये तीन मेम्ब्रेन्स मौजूद हैं they are amniotic, जिनमें मौजूद नहीं है they are N amniotic. अब रेप्टाइल, बर्ड्स और mammals, ये तीन ग्रुप्स हैं जिसके अंदर एग के पास तीनों एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स मौजूद हैं, एमनियन, कोरियन और एलेंटाइस, ये तीनों एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मौजूद हैं, सो they are amniotes. जबकि एम्फीबियंस और फिशेस के अंदर ये एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स नहीं होती हैं, सो they are N amniotes. तो इस तरह से मर्ज जो mammals हैं they are amniotes. Fertilization in mammals, mammals के अंदर जितने भी mammals हैं उनमें सब में इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है। ये बिल्कुल हमारे पास जो रेप्टाइल और बर्ड्स की तरह, चूँकि ये भी ज़्यादातर मैमल जो होते हैं they are present in the terrestrial environment, तो सब के अंदर इन जो फर्टिलाइजेशन होगी it will be the internal fertilization. अब फर्टिलाइजेशन कहते हैं कि mammals आर डाइशियस। चंद एक रेप्टाइल्स हैं जिसके लिए हम कहते हैं कि वो उसमें यानी कि यानी कि चंद एक हमारे पास ऐसे एनिमल्स हैं इसमें जिसमें आमतौर पर वो मोनिशियस हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो mammals हैं सारे के सारे mammals हमारे पास क्या हैं, ये डाइशियस हैं। डाइशियस का मतलब ये होगा कि एक मेल है, दूसरा क्या होगा इसमें फीमेल होगा। जब फर्टिलाइजेशन होती है तो उस वक्त आमतौर पर फ़ौरन से ही जो स्पर्म्स हैं वो ख़ास टाइम के लिए एक्टिव होते हैं। इस दौरान अगर एग एग रिलीज़ हो जाते हैं तो फिर फर्टिलाइजेशन हो जाती है और आगे जाइगोट बन जाता है। लेकिन अगर स्पर्म्स और egg at the same time release नहीं हो रहे हैं तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगी। उस स्पर्म की एक शॉर्ट लाइफ है, चंद घंटे या चंद दिन के लिए, उसके बाद वो डिसइंटीग्रेट कर जाता है। सिर्फ बैट्स के पास ही क्वालिटी है कि बैट्स के पास आमतौर पर वो स्पर्म्स को एक ख़ास टाइम के लिए जो स्टोर कर लेती हैं अपनी बॉडी में।
और फिर जब कंडीशन फेवरेबल होती हैं उसके बाद क्या करते हैं, वो फर्टिलाइजेशन करती हैं। तो बैट्स के पास स्पेशली पाउच मौजूद होता है जिसके अंदर स्पर्म्स को स्टोर कर लेती हैं वो। तो उसके बैट्स के लिए हम कहते हैं दे हैव डिलेड फर्टिलाइजेशन, उनमें फर्टिलाइजेशन डिटेल डिले होगी, बात की होगी। अच्छा, जितने भी एनिमल्स में इंटरनल फर्टिलाइजेशन है, चाहे वो रेप्टाइल्स हैं, बर्ड्स हैं या mammals हैं, इंटरनल फर्टिलाइजेशन के लिए ज़रूरी है कि जो स्पर्म है वो ओविडक्ट के ऊपर वाले हिस्से में ट्रैवल करके जाए और वहाँ फर्टिलाइजेशन हो। अगर नीचे वाले हिस्से में फर्टिलाइजेशन होती है, अव्वल तो होती नहीं है, अगर होगी भी तो यूज़फुल नहीं है, क्योंकि जब तक एग नीचे आता है उसके ऊपर आमतौर पर योक वगैरह की तह जो है वो जम चुकी होती है, बन चुकी होती है। तो mammals के लिए, चूँकि mammals के एग ने इम्प्लांट होना होता है यूट्रस के अंदर आकर, इसलिए ज़रूरी है कि मैमल का एग जो है ओविडक्ट के ऊपर वाले हिस्से में फर्टिलाइज हो जाए। Courtship behaviour in mammals, mammals mammals के अंदर कोर्टशिप बिहेवियर की यह है कि मेल किस तरह से जो है फीमेल को अट्रैक्ट करते हैं। तो इसके लिए बड़ा कम्प्लेक्स बिहेवियर है mammals के अंदर। आमतौर पर जो मेल्स हैं during reproductive season they seek for the females, जो रिप्रोडक्टिवली रिसेप्टिव फीमेल्स हैं उनको तलाश करता है मेल, और उसके बाद क्या करता है, दे जब मेटिंग होगी और फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस जो होगा। अब कोर्टशिप बिहेवियर में आमतौर पर जो डोमिनेंट मेल्स होते हैं वो अपनी एग्रेसिवनेस शो करते हैं, वोकलाइजेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपने अक्सर देखा कि जंगल के अंदर जो जानवर हैं, अगर आप नेशनल जियोग्राफिक वगैरह देखें तो उसमें वो बाकायदा जो एनिमल्स रोरिंग कर रहे होते हैं, साउंड्स निकाल रहे, तो साउंड निकालने का मतलब क्या होता है कि वो basically they are showing that they are reproductively active, reproductive active हैं, ताकि इसकी जो वो आगे मेटिंग के लिए जो फीमेल्स को अट्रैक्ट करते हैं। इसमें रिप्रोडक्टिव साइकिल, अब एनिमल्स जो हैं क्या वो सारा साल फर्टिलाइजेशन कर सकते हैं? जिस तरह से हमारे पास बर्ड्स और रेप्टाइल्स के लिए यह है कि साल के ख़ास हिस्से में फर्टिलाइजेशन करते हैं। सेम इज़ द केस कि बहुत सारे mammals वो हैं जो साल के एक ख़ास टाइम के अंदर क्या करते हैं, रिप्रोडक्शन करते हैं। ऐसे एनिमल्स जो ख़ास एक टाइम के ऊपर आकर रिप्रोडक्शन करते हैं, उसकी रीज़न ये है कि उनकी बॉडी के अंदर एग्स जो हैं वो साल के एक ख़ास हिस्से में मैच्योर होते हैं और उसके बाद वो फर्टिलाइजेशन के काबिल होते हैं। अब वो एनिमल जो साल के एक ही हिस्से में रिप्रोडक्शन करते हैं उनको कहते हैं मोनोएस्ट्रस हैं वो। और कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जो साल में मल्टीपल टाइम रिप्रोडक्शन कर सकते हैं, जैसे रैबिट्स हैं, ठीक है, रैबिट्स हैं, गोट्स हैं, इस तरह के जो एनिमल्स होते हैं, स्मॉल एनिमल्स हैं, माइस हैं, वो आमतौर पर साल में चंद महीनों के बाद दोबारा क्या करते हैं, रिप्रोडक्शन के लिए जब तैयार होते हैं, अपने यंग वन प्रोड्यूस कर रहे होते हैं। इट मीन्स कि रैबिट्स या फिर माइस या फिर गोट्स वगैरह जो है ये एनिमल्स वो हैं जिसमें आमतौर पर जो they are the polyestrous. Polyestrous का मतलब है कि साल में एक से ज़्यादा मरतबा वो रिप्रोडक्शन कर सकते हैं या मेटिंग कर सकते हैं वो। डेवलपमेंट, जितने भी हमारे पास mammals हैं उसमें एग लेइंग mammals वो हैं जिसमें डेवलपमेंट एक्सटर्नल है क्योंकि वो एग ले करते हैं। बाकी तमाम mammals के अंदर डेवलपमेंट इंटरनल होगी और बॉडी के अंदर कुछ केसेस में बॉडी के अंदर बाकायदा प्लेसेंटा बनेगा जिसको हम प्लेसेंटल mammals कहते हैं, और कुछ केसेस में ये होता है कि जो यूट्रस की जो वाल है वही न्यूरिशमेंट जो है वो प्रोवाइड करती है, जैसा कि मार्सुपियल mammals में है।